Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Tata Chemicals की ओर से मार्च क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। और कंपनी की ओर से fifteen rupees per equity share का एक डिविडेंड भी रिकमेंड किया गया, एनुअल जनरल मीटिंग में अप्रूव किया जाएगा। और 2000 करोड़ तक का एनसीडी इशू करके कंपनी फंड्स रेज कर रही है, जिसको लेकर भी अपडेट आया है। तो हम लोग चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पर। गाइस, पहले कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स को कवर करेंगे। करोड़ में नंबर्स है। इनकम है thirty five hundred eighty nine crore का, पिछले क्वार्टर में thirty seven hundred sixty eight crore का और मार्च 23 क्वार्टर में 4482 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों के इनकम में बहुत बड़ी फॉल है। एक्सपेंसेस 3433 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में thirty five hundred thirty sixty six crore का और मार्च 23 क्वार्टर में 3809 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year में एक्सपेंस भी डिक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग। इस बार इसके जो एक्सेप्शनल आइटम्स में 963 करोड़ का खर्च हुआ और ये कहाँ पे हुआ मैं आपको आगे बताऊंगा, जिसके कारण लॉसेस है 796 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 262 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है और मार्च 23 क्वार्टर में 686 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में बहुत बड़ी फॉल देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट लॉस 842 841 करोड़ का लॉस है, पिछले क्वार्टर में 194 करोड़ का प्रॉफिट है, मार्च 23 क्वार्टर में 692 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में बहुत बड़ी फॉल देखने को मिला है। EPS minus thirty three point three six rupees का quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिल रही है। तो गाइस, क्वार्टर एंडेड के रिजल्ट्स कंपनी बहुत ही वीक पेश किया। अगर हम फाइनेंशियल ईयर एंडेड की बात करें, इनकम में 15,707 करोड़ का, 23 में 17,007 करोड़ का इनकम है, बहुत बड़ी फॉल देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 14,084 करोड़ का और 23 में 14,265 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। एक्सपेंसेस भी डाउन है इनकम के अकॉर्डिंग। ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 830 करोड़ का और 23 में 2740 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, जो कि डाउन देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट 435 करोड़ का और 23 में 2434 करोड़ का प्रॉफिट है, जो कि डाउन देखने को मिल रही है। EPS ten point five two rupees का 23 से बहुत ज़्यादा डाउन देखने को मिला है। सेगमेंट वाइज बात करेंगे तो बेसिक केमिस्ट्री प्रोडक्ट्स और स्पेशलिटी प्रोडक्ट्स, इन दोनों से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। क्वार्टर एंडेड में भी डाउन है और फाइनेंशियल ईयर एंडेड में भी। तो गाइस, कंपनी का यहाँ पे कंसोलिडेटेड बहुत ही वीक रिजल्ट पेश किया। वहीं अगर हम स्टैंडअलोन रिजल्ट्स को कवर करें, इनकम में 1188 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1115 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 1365 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। एक्सपेंस 991 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 975 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 1116 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। एक्सपेंस देखिए, इनकम के according expense quarter on quarter में भी इंक्रीज किया, लेकिन ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 197 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 140 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 249 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है।
क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 217 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 115 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 213 करोड़ का प्रॉफिट है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में भी। ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज होने का रीजन है टैक्स, जो कि 20 करोड़ का ऐड हुआ, 23 में 36 करोड़ का चार्ज किया था, इसी कारण से प्रॉफिट में इंप्रूव हुआ है और ईपीएस 8.51 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइस सिर्फ कंसोल स्टैंडअलोन ही है जिसमें क्वार्टर एंडेड की जो प्रॉफिट है इंप्रूव किया और क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम में भी इंप्रूव किया, लेकिन इस कंसोलिडेटेड में बहुत ज़्यादा डाउन देखने को मिला है। फिनेंशियल ईयर एंडेड में भी बहुत ज़्यादा डाउन। तो गाइस कह सकते हैं तरह से कंपनी बहुत ही वीक रिजल्ट पेश किया, जिसके कारण आज 1099.5 रुपीज़ पे क्लोज किया और 2% की क्रैश भी करता हुआ नजर आया है। मतलब कंपनी में जो है क्रैश करता हुआ देखने को मिला है और रिजल्ट मार्केट क्लोज होने के बाद आया है और गाइस कंपनी में गिरावट आ रही है। तो गाइस कल के भी चांसेस कि कल में भी कल भी कंपनी के शेयर्स में गिरावट आ सकता है, क्योंकि गाइस बहुत ही वीक रिजल्ट पेश किया। इसलिए गाइस अगर आप इसके शेयर्स को ले रखे हैं, अगर आप लॉस में तो आप एवरेज कर सकते हैं। तो गाइस अब हम लोग जो है वीडियो कहीं अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हैं फ्रेश एंट्री, तो मैं कहूँगा थोड़ा सा वेट कीजिए, क्योंकि कंपनी में रिजल्ट बहुत ही वीक पेश किया तो थोड़ा सा करेक्शन हो सकती है। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।